जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। जो भी नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूले। तो दोस्तों, BSSC का फॉर्म कैसे भरें, लगातार इसी पे कमेंट आ रहा था, तो मैंने सोचा कि एक छोटा सा वीडियो इसके लिए बना दूं जिससे कि आपको ये कन्फ्यूजन ना रहे कि किस पॉइंट में आपको कितना ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि एक गलती के कारण जो है दोस्तों आप इसके सिलेक्शन से कोसों दूर हो जाइएगा। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता ही होगा कि 27 तारीख से फॉर्म भरना चालू हो गया है और बहुत सारे लड़के लोग अभी नहीं भरे हैं, क्योंकि थोड़ा सा उनका कंप्यूटर का सर्टिफिकेट, टाइपिंग के सर्टिफिकेट के लेके कोई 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 कन्फ्यूजन रह गया है। इस कारण से बहुत सारे लड़के अभी फॉर्म नहीं भरे हैं। तो जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन में क्लिक करोगे तो रजिस्ट्रेशन के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर नेम ऑफ एप्लीकेंट, यहाँ आपको नाम अच्छे से अपना देख के लिखना है। उसके बाद आपका जो जेंडर है, मेल फीमेल ट्रांसजेंडर, इसको भरना है। और यहाँ पे आप डोमिसाइल बिहार स्टेट के हो, यहाँ पे आपको बहुत ही ज़्यादा सावधानी बरतने की जरूरत होगी, क्योंकि यदि आप नो कर देते हो गलती से तो आपको आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा, आप जो है सामान्य वर्ग में काउंट हो गए। तो यहाँ जैसे ही आप यस करते हो तो यहाँ आपके लिए जो है चार ऑप्शन पांच ऑप्शन आ जाएगा। देखिए ईबीसी और बीसी में जो है आप अच्छे से ध्यान दे के इसको भरिएगा कि पता कर लीजिए आप ईबीसी के अंतर्गत आते हो कि बीसी के अंतर्गत आते हो, क्योंकि दोनों का रिजर्वेशन अलग अलग है। तो ईबीसी मतलब हो गया एक्सट्रीम बैकवर्ड क्लास, जिसको कि हम लोग बीसी वन भी कहा जाता कहते हैं, ठीक है। और बीसी मतलब हो गया यहाँ पे BC two, okay, BC two, इससे क्लियर हो गया आपका। और जो एससी है तो एससी में दीजिएगा, जो एसटी है वो एसटी में दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है जो भी जनरल क्लास से बिलोंग करते हैं, क्या वो ईडब्ल्यूएस के अंतर्गत आते हैं, तो आते हैं तो यहाँ यस कर दीजिएगा। और do you belong to creamy layer, non creamy layer, तो नॉन क्रीमी लेयर में आपको यहाँ पे यस करना है। उसके बाद आपको जो है उसका सर्टिफिकेट भी आगे देना होगा। उसके बाद आप यदि पीडब्ल्यू है यानी फिजिकली हैंडीकैप्ड है तो इसमें यस कीजिएगा, नहीं अगर नहीं है तो नहीं कीजिएगा आप। अब एक इसमें भी एक कैटेगरी आता है परमानेंट और टेम्प्रोरी, तो परमानेंट है या टेम्प्रोरी है उसका उसके लिए आप क्लिक कर दीजिएगा यहाँ पे। उसका दोस्तों यहाँ पे एज एज रिलैक्सेशन जो उनको मिलेगा जो कि बिहार के सरकारी सेवा में लगातार पाँच साल कार्य, उस सॉरी यहाँ जो है एक रिलैक्सेशन उनको मिलेगा जो कि भूतपूर्व सैनिक हो गए हैं, ठीक है। उसके बाद किस सेवा में कितने साल तक इन्होंने बिताया है। उसके बाद देखिए यहाँ पे बिहार सरकार की की नौकरी में संविदा रूप से काम किया या कर रहे हैं, तो इनके लिए ऑप्शन है, जैसे मान लीजिए कि बहुत सारा बेल्ट्रोन, एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट या और भी जो मान लीजिए जो आवास सहायक है, किसान सलाहकार है, उन सभी के लिए दोस्तों ये वाला जो है संविदा कर्मी के लिए ये वाला यस और नो का ऑप्शन है। उसका दोस्तों यहाँ पे आइएगा, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है आपका, यहाँ पर तो अवधि दिया गया है, यहाँ पे आपको यही जो तीन साल रेगुलर नियमित यदि सेवा कर दिए हैं बिहार सरकार में तो इसके लिए यस या नो, क्योंकि बिहार पुलिस में बहुत सारे ऐसे लड़के हैं जो ये फॉर्म भरेंगे, यदि उनका तीन साल लगातार हो गया है तो आप यहाँ यस कर सकते हो या नो कर सकते हो यदि नहीं किया है तो। इंटर स्तरीय परीक्षा का कौन सा प्रयास, देखिए दो इसके पहले बार एक ही बार बहाली निकली थी 2014 में, जिससे कि हम लोग आए हुए हैं, और ये है 2023 का यानी दूसरी वाली। तो आप यदि पहले एग्जाम दिए हुए हैं तो आप वन कर दीजिएगा, या नहीं भी कीजिएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। या अपना मोबाइल नंबर वैसा दीजिएगा जिसका कि ओटीपी आपके पास आ पाए। यहाँ आप जो है मोबाइल नंबर जो है दोबारा कंफर्म कीजिएगा, ईमेल आईडी जो दीजिएगा, ईमेल आईडी बहुत दिन तक काम देगा आपको। उसके बाद कंफर्म ईमेल आईडी, यहाँ डेट ऑफ बर्थ जो है बहुत अच्छे से आपको देख के भरना है डेट ऑफ बर्थ। उसका दोस्तों यहाँ पे जो है कैप्चा डाल के सेव एंड कंटिन्यू आप पे क्लिक करके इसको सबमिट कर देना। जैसे करोगे तो आपका एक रजिस्ट्रेशन नंबर और एक पासवर्ड आएगा, उसको आप लिख लोगे, स्नैपशॉट स्नैप यानी उसका जो है स्क्रीनशॉट लेके अपने मोबाइल में सुरक्षित रख लेना, ठीक है। उसका जैसे ही आपको जो रजिस्ट्रेशन नंबर और, और आपको पासवर्ड मिलेगा तो आप लॉगिन करोगे। तो जैसे ही दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हो रजिस्ट्रेशन नंबर, जो पासवर्ड ऑटोमेटिक जनरेट होता है, इंटर कैप्चा, ये आपको करके लॉगिन कर देना है। ये रजिस्ट्रेशन जैसे हो गया तो आपको इस प्रोसेस से गुजरना है। तो आप जैसे ही जो है रजिस्ट्रेशन में लॉगिन करोगे तो आपको जो है इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। तो सेम टू सेम इस टाइप का ही जो आपका इंटरफेस, जिसमें कि आप पर्सनल डिटेल्स फर्स्ट टाइम में आपको करना पड़ेगा, सेकंड में आपको जो है पेमेंट प्रोसेस करना पड़ेगा, थर्ड में जो एजुकेशन डिटेल्स है वो भरना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों फोर्थ स्टेप में जो है फोटो एंड सिग्नेचर। उसके बाद देखिए अपलोड लाइव फोटो, इसमें एक स्पेशल गाइडलाइन आया है BSSC की तरफ से, उसको आपको फॉलो करना है। इसके लिए मैंने एक वीडियो बना दिया है, आप जाके देख सकते हैं। उसके बाद देखो दोस्तों यहाँ पर एप्लीकेशन स्लिप ये आपको भरना है। तो सबसे पहले जो पर्सनल डिटेल्स में जो दोस्तों आपको यहाँ अपना नेम लिखना है, जो आपका नेम है स्पेलिंग सही से दीजिएगा। उसके बाद पिता का नाम जो आपके सर्टिफिकेट में है वो दीजिएगा। मदर्स नेम जो आपके सर्टिफिकेट को देख देख के देना है, टेंथ के सर्टिफिकेट को देख के जो नाम लिखा हुआ है उसको आपको देना है। तो एक दो तो पहले से ही ले लिए, जैसे आप रजिस्ट्रेशन करते हैं तो उससे ही जो दिख रहा है, जो डार्क में जो ब्लैक लिखा हुआ है, ये उस समय जब आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं उसी का ये दिया हुआ है। मदर्स नेम दे दीजिएगा, कैसे यहाँ पर जेंडर मेल हो गया, डोमिसाइल यस हो गया। अब यहाँ जो है आपका जो डोमिसाइल, तो कब का डोमिसाइल नंबर है, कब इशू हुआ है वो, और यहाँ पे डेट, ओके सॉरी यहाँ पे जो डेट और यहाँ पे उनका जो है सर्टिफिकेट नंबर जो कि बी सी सी आई करके दिया जाता है, ऊपर ऊपर के लेफ्ट साइड में जो है सर्टिफिकेट नंबर रहता है, उसको देख के आप यहाँ पे भर यहाँ पे भर दोगे। और जो इशू डेट है वो, और किस लेवल पे है, एक तो आर ओ लेवल का हो सकता है, या सी ओ लेवल का हो सकता है, या एस डी ओ लेवल का हो सकता है, या डी एम लेवल का हो सकता है। यही चारों में से एक लेवल का आपका जो लास्ट लेवल का बना हुआ है वो आप यहाँ पे क्लिक कर दोगे, ठीक है। उसे तो आर ओ लेवल का भी चलेगा, तो आप आर ओ से ही बना लो तो कोई दिक्कत नहीं है।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है कैटेगरी जो पहले से लिया गया है, उसके बाद देखिए एमबीसी यहाँ जो है आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट है, ठीक है, बीसी ईबीसी का जो या एनसीएल का जो सर्ट जो सर्टिफिकेट है वो यहाँ पे आपको प्रमाण पत्र संख्या लिखना पड़ेगा, इशू डेट लिखना पड़ेगा, और किस लेवल का बना हुआ है, R O R O C O या एस डी ओ। उसको दोस्तों यहाँ जो है ये सब ऑटोमेटिक ले लेगा, जो कि रजिस्ट्रेशन के वक्त आपने किया था, यहाँ ये ऑटोमेटिक ले लेगा, तो इसके लिए आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद दोस्तों इसको भर के आप लोग सबमिट कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है आपको एक आईडी प्रूफ, चाहे आईडी प्रूफ में आप आधार कार्ड दे सकते हो, पैन कार्ड दे सकते हो, वोटर आई कार्ड दे सकते हो, ड्राइविंग लाइसेंस दे सकते हो। उसका जो उसका नंबर है वो यहाँ पे दे देना। यहाँ पे आइडेंटिफिकेशन मार्क्स आपको देना ज़रूरी है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है ये कभी आपको रेस्ट्रिक्टेड किया गया था किसी भी एग्जाम से, जैसे कि यहाँ पे यूपीएससी बोर्ड, राज्य आयोग, किसी भी यदि आपको जो है तो इसमें आपको नो ही भर देना है बंद करके। फिर जो आपका जो करंट है, कैसे मान लीजिए आप पटना में रहते हो तो पटना का एड्रेस मत दे देना यहाँ प्रेजेंट में, जो आपका परमानेंट एड्रेस है दोस्तों वो एड्रेस आप यहाँ पे भरोगे, क्योंकि जो भी कुछ मेल या कुछ भी लेटर आएगा वो आपके घर पे आएगा तो अच्छा होगा। तो मैं यही सजेशन करूँगा, यदि आप बाहर रह के भी तैयारी कर रहे हो तो आपका जो है क्रॉसपेंडेंस यानी पत्राचार का पता में आपका अपना जो है परमानेंट एड्रेस दोगे। उसके बाद ये चेकबॉक्स में क्लिक जैसे करोगे तो सेम यही चीज़ जो है आ जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पे इसको सबमिट कर देना। सबमिट के बाद दोस्तों आपको पेमेंट का ऑप्शन आएगा, तो पेमेंट आपको या तो एसबीआई कार्ड से करना है और या आईसीआईसीआई कार्ड से करना है या यूपीआई से करना है, तो आप अपने अनुसार सुविधा अनुसार किसी से भी पेमेंट कर सकते हो। देखिए दोस्तों तीन यहाँ ऑप्शन है आपके पास, या तो डेबिट कार्ड, या तो इंटरनेट बैंकिंग, या तो यूपीआई। तो मेरे ख्याल से यूपीआई आजकल सभी यूज करते हैं, तो यूपीआई के थ्रू आप पेमेंट करोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक क्यूआर कोड खुलेगा, उसके थ्रू आप पेमेंट कर सकते हो, तो ज़्यादा आसानी से आप जैसे ही पेमेंट करते हो तो नेक्स्ट स्टेप क्या है आइए मैं दिखाता हूँ। नेक्स्ट स्टेप में दोस्तों यहाँ जो है आपको एजुकेशनल क्वालिफिकेशन देना पड़ेगा, इसमें कि आपको टेंथ का जो कौन कौन सब्जेक्ट, यहाँ ऑल सब्जेक्ट लिख सकते हो, या जिनका जिनका जो सब्जेक्ट था इंग्लिश छोड़ के, यदि आप बिहार बोर्ड से तो इंग्लिश मत लिखना इसमें। उसके बाद बी एस ई बी यहाँ पर लिख देना, कुल अंक कितने, टोटल मार्क्स कितने थे 500 के, उसका कितना आपने लाया यहाँ पे, और परसेंटेज यहाँ पे निकाल देना, और सर्टिफिकेट नंबर निकाल देना, और सर्टिफिकेट उनका जो मूल प्रमाण पत्र जो आपका आया होगा उसका आप सर्टिफिकेट नंबर देना। उसके बाद यहाँ जो है कब उत्तीर्ण करने की तिथि, तो एक राइट नीचे में जो है लेफ्ट साइड में आपका जो इशू वाला डेट दिया रहता है उसके देख के आप आराम से भर देना। उसके बाद यहाँ पे जो है ट्वेल्व का, इसमें तो आपको तीन तरह का ऑप्शन आएगा, I S C, I A, तो यहाँ कर देना, या नीचे साइंस, यहाँ पर साइंस लिखोगे तो जो जो साइंस है, मान लीजिए साइंस में आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, हिंदी, इंग्लिश ये सब आता है। उसके बाद अधिकतर तो यहाँ पे बी एस सी बी आपको लिखना है। टोटल मार्क्स यहाँ पे जो है आपका पाँच सौ लिखना है, कितना मार्क्स आपने लाया, परसेंटेज क्या है निकाल लीजिएगा पाँच से भाग करके। उसके बाद यहाँ जो है आपको सर्टिफिकेट देना है और मार्कशीट में ही जो है यहाँ पे आपको जो इशू डेट है वो देना है। अब आइए दोस्तों, यहाँ जो है सबसे इम्पोर्टेंट बात मैं यहाँ कहना चाहूँगा कि यही मैं बोल रहा था कि इस बार जो है कैसे हम लोग के टाइम में क्या हुआ था कि हम लोग में यस और नो करवाया था कि आपके पास टाइपिंग सर्टिफिकेट है या नहीं है या जो भी है उसके लिए यस या नो किया गया था, मगर यहाँ पर सर्टिफिकेट नंबर मांगा जा रहा है। तो यहाँ जो बिहार सरकार से बहुत को बोल रहे हैं के वाई पी, तो के वाई पी का सर्टिफिकेट चलेगा, ठीक है। इसके लिए स्पेशल मैं वीडियो बना दूंगा, मगर के वाई पी का सर्टिफिकेट जो है चलेगा, ओके। यहाँ जो नेम ऑफ इंस्टीट्यूट को लिख दीजिएगा, सर्टिफिकेट नंबर देख दीजिएगा और सर्टिफिकेट इशू डेट यहाँ पर लिख दीजिएगा। तीनों चीज़ जो है आपके सर्टिफिकेट में रहेगा, हिंदी टाइपिंग का, इंग्लिश टाइपिंग का। मैंने पहले ही बोला था हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग का अलग अलग सर्टिफिकेट आपको देना पड़ेगा, क्योंकि कुछ पोस्ट ऐसा है जिसमें इंग्लिश टाइपिंग मांगा गया है, कुछ पोस्ट ऐसा है जिसमें हिंदी टाइपिंग मांगा गया है और कुछ पोस्ट ऐसा भी है जिसमें कि दोनों में उत्तीर्ण होना आपको आवश्यक है, ठीक है। उसके बाद have you done any computer course, तो इसमें आपका टैली हो जाता है, ठीक है, टैली हो जाएगा, डी सी ए हो जाएगा, ए डी सी ए हो जाएगा, ट्रिपल सी सी हो जाएगा, ठीक है। तो सब तरह के जो है सर्टिफिकेट इसमें आ जाएंगे। और जैसे आप यहाँ पे यस करते हो तो यहाँ पे जो है नेम ऑफ इंस्टीट्यूट कौन सा कोर्स किए है वहाँ पे, और उसका जो प्रमाण संख्या है और यहाँ पे जो है सर्टिफिकेट। बहुत का कन्फ्यूजन हो क्या मैं हिंदी इंग्लिश का जो सेम सेशन में दे सकता हूँ? जी हाँ, आप सेम सेशन में तीनों सब्जेक्ट का सर्टिफिकेट दे सकते हैं, क्योंकि ये प्राइवेट इंस्टीट्यूट रहता है। इसमें यदि आप मतलब सुबह के टाइम भी कर सकते हो, रात को सुबह के टाइम आपने टाइपिंग क्लास किया होगा, शाम के टाइम आपने इंग्लिश टाइपिंग किया होगा, और, और मान लीजिए फिर सुबह या तो सवेरे में ये कंप्यूटर कोर्स किया होगा, मगर तीनों एक ही जगह का इंस्टीट्यूट होना चाहिए। ऐसा नहीं कि सेम टाइम में आप करवा रहे हो, तीनों का सर्टिफिकेट दे रहे हो, एक आपका पटना से है, एक आपका मान लीजिए भागलपुर से है और एक आपका मुजफ्फरपुर से, ऐसा नहीं है। ऐसा होता है तो फिर बाद में आपको प्रॉब्लम हो सकती है। इन सभी डिटेल्स के भरने के बाद आपको सबमिट का ऑप्शन आएगा, उसके आप सबमिट कर देना, अच्छे से देख लेना, उसके बाद जाके क्लिक कर देना, ओके। उसके दोस्तों सबसे बड़ा जो सेक्शन आता है वो होता है आपका जो फोटो होता है, फोटो अपना ही फोटो आपको अपलोड करना है। देखिए पासपोर्ट साइज यहाँ पे जो है 20 से 50 केबी के बीच अपना फ़ोटो का रिसाइज कर लीजिएगा। यहाँ चूज का ऑप्शन आएगा, वहाँ फोटो देख के चूज कर लीजिएगा, फिर इसको अपलोड कर दीजिएगा। उसका दोस्तों यहाँ पे देखिएगा क्या लिखा गया, इंग्लिश में सिग्नेचर, तो इंग्लिश वाले को यहाँ पे करना है, यहाँ क्या करना है हिंदी वाले को, ठीक है। और इसका जो 10 से 20 केबी के बीच में, 10 से 20 केबी के बीच में है, इसको इसको यहाँ अपलोड करके दोस्तों यहाँ पे आप सबमिट कर दोगे तो आपका फ़ोटो सिग्नेचर हिंदी और इंग्लिश का सबमिट हो जाएगा।
देखिए यहाँ पे BSSC ने एक नया चीज़ जोड़ा है, अपलोड लाइव फोटो, ठीक है, जो कि आपको कैमरे से यानी ब्लू मतलब कंप्यूटर के या लैपटॉप है, लैपटॉप के जो में जो कैमरा होता है उससे ही वो फोटो खिंचाएगा। तो आप फॉर्मल कपड़ा पहनोगे, सीधा देखोगे, गोगल्स वोगल्स मत लगाना, क्योंकि इसमें का एक स्पेशल गाइडलाइन आया हुआ है जिसमें कि मैंने एक विशेष वीडियो बनाया हुआ है। तो यहाँ पे जो है री अपलोड लाइव फोटो में क्लिक करना है, तो उससे आपका फोटो आके दिख जाएगा। यहाँ क्लिक करके फाइनल सबमिट आप कर सकते हो। उसका दोस्तों एक बार रिव्यू का सिर्फ आएगा तो रिव्यू आप अच्छे से कर लेना। उसके बाद जो है फाइनल सबमिट कर देना। उसके बाद आपका फॉर्म बढ़िया से भरा जाएगा, उसे डाउनलोड कर लेना या प्रिंट करना तो प्रिंट कर लेना। प्रिंट करने के साथ साथ मैं यही बोलूँगा, प्रिंट तो आप कर ही लेना, और साथ ही साथ जो उसका जो सॉफ्ट कॉपी होता है, सॉफ्ट कॉपी अपने मेल आईडी पे सेंड करवा लेना उस साइबर कैफे से। इससे क्या होगा कि भविष्य में कभी भी आपको जरूरत पड़ेगा तो उसका सॉफ्ट कॉपी आपके पास रहेगा, तो कभी भी आपको कोई तरह का दिक्कत नहीं होगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में यही प्रयास था कि आप जो है इस फॉर्म को Step By Step कैसे भरें। और मेरे पास दोस्तों इतना टाइम था नहीं कि मैं जो है बहुत ये वीडियो फॉर्म भर के आपको दिखा पाता, क्योंकि बहुत ज़्यादा डिमांड हो रहा था इस पर वीडियो बनाने के लिए। इसलिए ये थोड़ा सा प्रयास था कि आप समझ लो कि कहाँ कहाँ आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है। और दोस्तों लास्ट में जो है यहाँ पे आपका जो है जो आएगा यहाँ प्रिंट पेमेंट स्लिप, आपको प्रिंट पेमेंट स्लिप डाउनलोड करनी है, आपको प्रिंट एप्लीकेशन स्लिप डाउनलोड करनी है। उसके बाद यहाँ से लॉग आउट कर देना। यहाँ आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, फॉर्म नंबर और पासवर्ड होगा, इसका आप एक स्क्रीनशॉट ले लोगे, जो आपको आगे चल के जो कि एडमिट कार्ड निकालने में, फिर मेंस के एडमिट कार्ड निकालने में सब जगह काम देने वाला है, मेंस के फॉर्म भरने में आपको काम देने वाला है। तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। इसी तरह जो है अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।